हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल पे। मैं Prashant Kumar Shukla advocate. साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे दिल्ली हाईकोर्ट का एक और इम्पोर्टेंट Latest judgement के बारे में, जहां दिल्ली हाईकोर्ट ने याचिकाकर्ता के खिलाफ IPC की धारा 363, 376 और POCSO act की धारा के तहत 6 के तहत जो FIR थी उसको रद्द कर दी। आइए जानते हैं इस पूरे इम्पोर्टेंट judgement को। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना तो मत भूलिए। अगर किसी case से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो कॉल पे भी अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। जो सबसे पहले जानते हैं इसका ये पूरा मामला क्या था। मामला ये था कि 26/8/2017 को जो FIR यानी कि प्रतिवादी यानी जो शिकायतकर्ता जो कि प्रतिवादी के पिता हैं के के शिकायत पर दर्ज की गई। पीड़िता यानी याचिकाकर्ता के खिलाफ यह आरोप लगाया गया कि याचिकाकर्ता शिकायतकर्ता की बेटी को बहला फुसला कर अपने साथ ले गया। शिकायत के आधार पर IPC की धारा 363 के तहत FIR दर्ज की गई। उसके बाद जांच के दौरान यानी कि पीड़ित लड़की उसके यानी कि Crpc की धारा 161 के तहत उसका बयान दर्ज किया गया और उसके द्वारा यह कहा गया कि उसने अपनी मर्जी से अपने माता-पिता का घर छोड़ दिया था, क्योंकि उसके माता-पिता ने उसके और याचिकाकर्ता के बीच संबंधों पे आपत्ति जताई थी और उसे याचिकाकर्ता उसे और याचिकाकर्ता को जान से मारने की भी धमकी दी थी अगर वह उससे संपर्क में बनी रही। उसमें आगे यह भी बताया कि याचिकाकर्ता के साथ रहने के साथ दौरान वे अलग-अलग जगह पे गेस्ट हाउस में रहे और उसकी सहमति और स्वतंत्र इच्छा से उनके बीच एक शारीरिक संबंध भी बने। उनके द्वारा यह भी कहा गया कि कि वो जब साथ रह रहे थे उन, उसी दौरान उन्होंने शादी भी कर ली और उसने इसका भी समर्थन किया कि उसका को, कोई भी दस्तावेज या गवाह इसमें लेकिन मौजूद नहीं है। लेकिन इसके अलावा पीड़िता का Crpc की धारा यानी 164 के बयान में यह भी दर्ज किया गया, जिसमें 161 Crpc के तहत बयान द्वारा बताए गए तथ्य को दोहराया। आगे जांच में पीड़िता की जो उम्र थी वह लगभग 16 से 17 वर्ष होने की पुष्टि की गई। इसके बाद इस मौजूदा मामले में और जो IPC की धारा 376 और IPC साथ साथ और POCSO act की धारा 6 भी जोड़ी गई। उसके बाद आरोपी को 12/10/2017 से गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये पूरा जो मामला था ये इसके पूरे तथ्य थे, फैक्ट थे। फिर इसके बाद जो जो वर्तमान जो याचिका थी जिसमें वो जो याचिकाकर्ता ने जो उसके ऊपर जो IPC की धारा 363, 376 और POCSO अधिनियम की धारा 6 के तहत FIR को रद्द करने के लिए मांग की गई, जिसने उसने हाई कोर्ट का रुख किया। जो प्रतिवादी की तरफ से यह तर्क था, आइए वो जानते हैं। प्रतिवादी की तरफ से वकील ने यह बात प्रस्तुत किया कि जो याचिकाकर्ता की तरफ से जो वकील ने यह प्रस्तुत किया कि याचिकाकर्ता और प्रतिवादी वो जो रिश्ते में थे वे एक दूसरे से प्यार करते थे। ये किसकी तरफ से बात आ रही है? याचिकाकर्ता के, की तरफ से वकील ने बात कोर्ट के समझ रखी। उन्होंने आगे ये भी बताया कि याचिकाकर्ता और प्रतिवादी के बीच जो रिलेशनशिप में थे, प्रतिवादी अपनी स्वतंत्र सहमति से, इच्छा से उसके साथ रिलेशनशिप बनाई और उसने कोर्ट के सामने ये भी बात प्रस्तुत की कि याचिकाकर्ता और प्रतिवादी की जो शादी है वो मेघालय के एक होटल में हुई। उन्होंने आगे ये भी बताया कि याचिकाकर्ता और प्रतिवादी से उनको एक पाँच वर्ष और एक वर्ष के बच्चे भी हैं और प्रतिवादी की ये भी प्रस्तुत किया गया कि जो उसके ऊपर जो एफ I R उसको रद्द कर दी जानी चाहिए। और उसने ये भी बताया कि कोर्ट को कि जो एफ I R है वो रद्द कर दी जाती क्योंकि उसने उसमें कोई आपत्ति नहीं है। और उनके बीच का जो उन्होंने एक एफिडेविट यानी शपथ पत्र के माध्यम से कोर्ट के समय ये कागज भी प्रस्तुत किए। साथ ही साथ याचिकाकर्ता प्रतिवादी ने लोग अब शांति से रह रहे हैं और अपने वैवाहिक जीवन को आनंद ले रहे हैं, इसलिए उन पर जो एफ I R वो रद्द कर दी जाए क्योंकि उनका कोई सार्थक उद्देश्य जिससे कि कोई उद्देश्य पूरा नहीं होगा। अगर रद्द कर दी जाए तो इससे उनका कोई सार्थक उद्देश्य भी पूरा नहीं होगा। दूसरी ओर वर्तमान याचिका का विरोध करते हुए जो स्टेट की तरफ से यह प्रस्तुत किया गया कि जो पार्टियों के बीच जो समझौते के आधार पर अपनी शक्ति का प्रयोग करने के लिए न्यायालय इस अंतर्निहित अधिकार क्षेत्र को आह्वान करने के लिए ये उपयुक्त मामला नहीं है। तो जो Crpc की धारा 320 के तहत समझौता योग्य न होने वाले अपराध के संबंध है, जो कि प्रतिवादी की तरफ से कोर्ट के समझ ये बात आई। फिर न्यायालय का क्या तर्क था, आइए वो जानते हैं। न्यायालय ने यह तर्क दिया कि जो वर्तमान मामले में दोनों पक्षों ने पहले से ही एक दूसरे से शादी कर चुके हैं और याचिकाकर्ता के तरफ से वकील ने यह भी कहा कि उन्होंने सप, बताया कि जो शपथ पत्र में उस जो शपथ पत्र अनपत्ति की ओर से आकर्षित किया गया कि जहां उन्हें FIR रद्द करने में कोई आपत्ति भी नहीं है और इस तथ्य को कोई नज़रअंदाज भी नहीं कर सकता। और याचिकाकर्ता प्रतिवादी दोनों ने अपने दो नाबालिग बच्चों के साथ खुशी से रह रहे हैं और एक नई शुरुआत के साथ अपने जीवन को फिर से शुरू करने का विचार कर रहे हैं। तो ये न्यायालय का तर्क था। फिर फाइनली जो कंक्लूजन था वो था कि दिल्ली हाईकोर्ट ने जो याचिकाकर्ता के खिलाफ जो IPC की धारा है 363, 376 और POCSO अधिनियम की धारा 6 के तहत जो FIR थी उसको रद्द कर दी। आशा करते हैं ये judgement आपको समझ में आया होगा। इस judgement से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। इसका case टाइटल मैं Description बॉक्स में दे दूंगा। और अगर आपको किसी case से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो कॉल पे भी अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। मिलते हैं एक next video next judgement series के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।